और आप बाद शेयर बाद आपके अरज़ाट जो बिलकुल एक फ्लाट कारोबा रहे हैं उमीद यही थी कि बाज़ार पे एक बाउंस बैक आएगा कि कल लेटर हाफ में बहुत स्ट्रॉंग लिच्ट लिच्ट से स्मार्टली पूल बैक दिया था अब अब 86-38 के लेवल पे है फ्लाट कल्की क्लोजिंग के हसाब से लेकिन जो स्टॉक्स जड़े हैं आज उसमें औरबंदो फार्मा अर्निक्स का इंपक्ट है पांच परसंट की तेजी अब 777 के लेवल पे काम कार्च कर रहे हैं इसके लाबा मारूती सुजुकी और NTPC ये जो छोटी मज़ौली कार्टिक्री को भी लॉग करते हैं जहां पर आज शांदार रिटर्स मिल रहे हैं वो देखें स्मॉल काप रिडार हमारे दो सेग्मेंट्स हैं टुडेइस ट्रेड और साथी साथ सूपर शेर दोनों में ही आउट परफॉर्मेंस है आज फेडर्स लॉइट दिया गया था पांच परसन का रिटर्न ये साथे आठ बजे आपको शेर बजार खुलने से पहले ही फेडर्स लॉइट दिया था अच्छे रिटर्न इस स्टॉक में मिलते हुए नजराए और दूसरा स्टॉक है इंदरपरस्त मेडिकल जो आपको दिया अच्छे परसन की तीजी स्टॉक में देखने को मिली। फर्टिलाइजर स्टॉक स्टॉक्स बज कर रहा है आज दीपक फर्टिलाइजर स्टॉक से जहाँ पर आज ट्रेडर्स का मिलता हुए नजरा है और गैबरियल एक और शेर अब तक के उच्छ तमस्तर पे ट्रेड कर सब्सक्राइब कर चुका है मेरे साथ आशिश केलकर जी रहे हैं पार्टनर प्रसीजिन इड्वाइस दें कि जब बजार खुला नहीं था तब हमने यह जातर ब्रोकिंग हाउस के एक्सपेक्ट करें कि बजार पर एक पाउंस बैक आएगा जो एक रेंज के अपर पोर्शन तक ले जाएगा 86-86-90 तक आपका क्या व्यू है एक्सपारी कहां तक कट सकती है मैं मानता हूं कि एक्सपारी 86-50 और 8-7-00 के बीच में होने की संभावना चार्ट के उपर जो रुचान दिखाए देरे उसके आदार पर मैं भी यह बात कर रहा हूं इसके इन दोनों के बीच में होनी चाहिए आज का अगर हम ट्रेडिंग सेशन के बात करते हैं तो 86-60, 86-80 यह लेवल है जिसको तोड़ पाना थोड़ा मुश्किल दिखाई देरा है चार्ट के उपर और नीची की तरफ अगर हम देखते हैं तो 85-60 का एक स्ट्रॉंग सपोर्ट है तो oscillation होगा तो wait and watch policy index के उपर अपनाने चाहिए और stock specific approach होना चाहिए Stock specific की बात करते हैं मैजस को देखके बता है क्योंकि आज जो सबसे ज़ादा चड़ने वाला stock यही दिखाई दे रहे हैं आपके क्या targets है न्यूश लोगे चलते हैं अब 534 पर बहुँच चुका है यह 10% उपर मैजस को के अगर हम चार्ट देखते है तो करीबन जुले मेने के end में इस stock में बहुत बड़ा उच्छाल आता हुआ नजर आ रहा है तो उसका जो top है वो है 590 का और उसके बाद सीधा correction यह stock में आता हुआ नजर आ रहा है और 480 का एक level है जो नीचे की तरब उसने base building वहाँ पर बनाया है वहाँ से जो उच्छाल आया है यहाँ पर भी मैं मानता हूँ कि 580 के पहले एक छोटा resistance है 561 का तो 561 तर डिफिनेटली यह stock जाता हुआ नजर आएगा 561 क्लोज कर देया तो 508 यह target पर ग्राविटा देखके बता है अज निश्टत तो से खरेदारी है कल के सत्र में भी एक गिरता हुआ stock पलटने की कोशिश कर रहा था लेकिन आज तो यह stress बहुत strong हो गया साथ साथ परसेंट उपर है आज profit booking कर लें या फिर यहां से तेजी अभी और बढ़ेगी थोड़ी और तेजी बढ़ने की संभावना चार्ट के उपर दिखाई दे रही है मैं मानता हूं कि यह stock 32.5 33 तक भी जाने की संभावना है अभी करिबन 31.6 31.8 की बीच में यह stock trade कर है तो 32.5 33 का लग्ष लेकर बने रहे है इस stock में Deepak fertilizer यह fertilizer pack में को इस stock आपको पसंद दो सबसे पहले अगर हम बात करते है तो फिलाल यह stock 222 और लेवल पे ट्रेड करता हूँ नजर आ रहा है मैं मानता हूं कि यहां से और उपर जाने की संभावना है इस stock में यह stock करीबन अभी यहां पे जो 216-217 का लेवल ता जो इसने करीबन 2011 में टेस्स किया था उसके उपर अभी हम आज stock जाते होगे नजर आ रहे है तो अभी उपर अगर हम फटिलाइजर की बात करते तो फटिलाइजर stock में एक sector में जेन फस्टाख है जो मेरा पसंदीदा होगा यह जो stock है इसमें भी एक अच्छे पैटर्न को बेड़काउट दिया है और मैं मानता हूँ कि यह stock करीबन 177 का लेवल अगर क्रॉस करता है तो 193 तक यह stock जाने की संबावना है तो जीनेपसी और दीपक फटिलाइजर दोनों पर मैं बुलिश हूँ